Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number three. A boy buys nine apples, nine apples जो है खरीदता है कितने में, rupees nine point six zero rupees में, and sells them at eleven, eleven को बेच देता है रुपीज़ ट्वेल्व में। फाइंड हिज गेन और Loss परसेंट। देखिए यहाँ पर जो दिया हुआ है सीपी दिया हुआ है, नाइन एप्पल्स का जो है सीपी दिया हुआ है कि rupees nine point six zero है, लेकिन इलेवन एप्पल्स का एसपी दिया हुआ है और वो दिया हुआ है ट्वेल्व रुपीज़। ओके, तो यहाँ पर सेम नंबर ऑफ एप्पल्स का सीपी और एसपी नहीं दिया, अलग-अलग एप्पल्स का सीपी और एसपी दिया हुआ है। तो सबसे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो फोकस करनी है आपको वो क्या करना है कि नंबर ऑफ एप्पल्स को सेम करना पड़ेगा आपको। Means same number of apples का cost price and selling price निकालना पड़ेगा आपको। पहले पहले यही फोकस करना है। तो यहाँ पर नाइन एप्पल्स का दिया हुआ है तो एक एप्पल का निकाल लीजिएगा, और यहाँ पे इलेवन एप्पल्स का, अ, एसपी दिया हुआ है तो एक एप्पल का एसपी निकाल लीजिएगा। तो वन एप्पल का यदि एसपी और सीपी पता हो जाएगा तब आप गेन या Loss परसेंट निकाल सकते हैं। ओके, चलिए यहाँ स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन। तो यहाँ पर हम पहले लिख लेंगे सिंस गिवन है कि CP of, CP of nine apples is equal to nine point six zero rupees. It implies CP of one apple, one apple is equal to कितना हो जाएगा nine point six zero divided by nine, है कि नहीं। यहाँ पर लगा रहे हैं हम लोग यूनिटरी मेथड, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, क्या मिलेगा nine six upon ninety, cancel out करते हैं, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन जीरो, टू से कैंसिल आउट करिए, टू वन जा टू एंड टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फिफ्टीन जा, मतलब ये आ गया सिक्सटीन अपॉन फिफ्टीन, इतना रुपीस। इसको रहने दीजिए ऐसे ही। आपका वन एप्पल का सीपी मिल गया है। अब दिया हुआ है since SP of, SP of eleven apples equal to दिया हुआ है twelve rupees. Okay, it implies, so यहाँ पे हो जाएगा, या फिर इट इम्प्लाइज लगाइए, it implies SP of one apple. ठीक है, हमेशा फोकस करिए कि एक एप्पल का कैसे निकालें, या फिर सेम नंबर ऑफ एप्पल्स का निकालना पड़ेगा आपको। मीन्स यहाँ पर यदि इलेवन और टेन का आप एलसीएम लेते तो नाइन्टी नाइन आता और उसे मल्टीप्लाई करके थोड़ा सा आउट ऑफ हो जाता, इसलिए हमने ऐसा नहीं किया, इसलिए वन एप्पल का निकाला यहाँ पे। तो वन एप्पल का यहाँ पे आ जाएगा ट्वेल्व अपान इलेवन।
ठीक है, इतना रुपीज़। यहाँ तो कुछ करना नहीं है क्योंकि दोनों जो हैं दोनों में कॉमन फैक्टर नहीं है। ओके, तो सीपी निकल गया एक एप्पल का यहाँ पर sixteen upon fifteen rupees and SP निकल गया एक एप्पल का ट्वेल्व अपन इलेवन। और आपको ये पता करना पड़ेगा कि दोनों में बड़ा कौन है, क्योंकि जब तक ये पता नहीं करेंगे कि एसपी बड़ा है या सीपी बड़ा है तब तक पता नहीं कर पाएंगे कि गेन होगा या Loss होगा, तभी तो गेन या Loss परसेंट निकालेंगे। तो करना क्या पड़ेगा कि हमें निकालना पड़ेगा एलसीएम। तो लिख दीजिए यहाँ पर सिक्सटीन अपन फिफ्टीन और यहाँ लिख दीजिए ट्वेल्व अपन इलेवन और इसके ऊपर लिख दीजिए क्या है, ये सीपी है और ये क्या है, एसपी है। ठीक है, यहाँ पर लेना पड़ेगा एलसीएम। तो फिफ्टीन और इलेवन का एलसीएम कितना होगा, फिफ्टीन इंटू इलेवन ही होगा। फिफ्टीन से डिवाइड करिए, इलेवन से मल्टीप्लाई करिए ऊपर, तो इलेवन सिक्स या सिक्सटी सिक्स का सिक्स, वन कैरी ओवर, इलेवन या eleven, eleven and six seventeen, one seventy six हो गया। यहाँ पे से डिवाइड करिए, फिफ्टीन से फिफ्टीन आ जाएगा, फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करिए ट्वेल्व में, फिफ्टीन टू जा थर्टी का zero, three carry over, fifteen one जा fifteen, fifteen and three eighteen. कौन बड़ा है बताइए, वन एटी बड़ा है या फिर वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स बड़ा है? वन एटी बड़ा है, इसका मतलब कि ये बड़ा है, इसका मतलब कि एसपी बड़ा हो गया। एसपी बड़ा होने का मतलब कि यहाँ पर क्या हो रहा है, गेन हो रहा है। ठीक है, यहाँ लिख सकते हैं आप, यहाँ लिखना पड़ेगा आपको clearly, clearly SP is greater than CP, so gain percent is equal to, so gain percent is equal to क्या हो जाएगा, गेन परसेंट इज इक्वल टू होता है क्या, एसपी में से सीपी माइनस कर लीजिए, मतलब गेन, गेन अपान सीपी, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड। यहाँ पर गेन निकालेंगे, गेन अपान सीपी करेंगे इंटू हंड्रेड करेंगे। ठीक है, यहाँ पर गेन कितना होगा, एसपी माइनस सीपी कितना होगा, तो एसपी आपका यहाँ है ट्वेल्व अपान इलेवन, इसमें से माइनस करेंगे SP, SP mean sixteen upon fifteen whole upon CP कितना है, तो सीपी आपका यहाँ पर दिया हुआ है, ये आपका है सिक्सटीन अपान फिफ्टीन मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे कर देंगे हंड्रेड से। ठीक है, अब इसी को सॉल्व करना है तो यहाँ पर देखिए एलसीएम लेंगे तो मिलेगा आपको eleven multiplied by fifteen. Solve करेंगे, देखिए इलेवन से डिवाइड कर फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व में तो आपका यही आएगा वन एट्टी। यहाँ लिख दीजिए directly one eighty minus fifteen से डिवाइड करेंगे तो इलेवन आएगा, इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे और सिक्सटीन में तो आपका वन सेवेंटी सिक्स आएगा, वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स, ठीक है, इंटू हंड्रेड। अच्छा सॉरी, इसके, इसके नीचे भी कुछ रहेगा ना, ये इलेवन इंटू फिफ्टीन, हमने वो लिखना भूल गया। ओके ठीक है, यहाँ पर जो है इसके नीचे भी रहेगा इलेवन अपन फिफ्टीन, तो होल अपान यहाँ पे क्या आ जाएगा इलेवन इंटू फिफ्टीन और इसका अपान रहेगा सिक्सटीन अपान फिफ्टीन, ठीक है, इतना इंटू क्या हो गया हंड्रेड। अब क्या करेंगे यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, फिफ्टीन से फिफ्टीन कैंसिल आउट हो जाएगा और बचेगा क्या, जो बचेगा वो बचेगा आपका, यहाँ माइनस कर लीजिए वन एटी में से वन सेवेंटी सिक्स माइनस करेंगे फोर मिलेगा, फोर अपान यहाँ पर देखिए इलेवन और सिक्सटीन में मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि बीच बीच में वाले में मल्टीप्लाई होता है और नीचे से ऊपर मल्टीप्लाई होता है। तो नीचे तो वन बचा है, फिफ्टीन में फिफ्टीन होगा तो वन से मल्टीप्लाई होगा तो फोर ही आएगा, और सिक्सटीन इंटू इलेवन करेंगे तो मिलेगा इलेवन इंटू सिक्सटीन और इंटू यहाँ पे हंड्रेड बचा हुआ है। यहाँ देखिए फोर वन जा फोर और फोर फोर जा सिक्सटीन हो जाएगा, फोर वन जा फोर और यहाँ फोर से कटेगा कितना आएगा ट्वेंटी फाइव आएगा, मतलब मिल जाएगा आपको ट्वेंटी फाइव अपान इलेवन। इसको आप डिवाइड करके फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेंगे, मिक्स्ड फ्रैक्शन में, ठीक है। तो इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, कितना बचा थ्री बचा, तो थ्री यहाँ पर रख लेंगे, थ्री अपान इलेवन, इतना परसेंट हुआ। तो two whole three upon eleven percent, तो this is the gain percent which is to be found out. Okay, तो यही आपका आंसर है। Thank you so much for watching, bye.